नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल CIVIL Trainer में। दोस्तों आज का एक कंप्लीट वीडियो प्लिंथ बीम के ऊपर रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक मंजिला या फिर दो मंजिला या तीन मंजिला तक मकान बनाने के लिए आपको प्लिंथ बीम का क्या साइज रखना चाहिए, साथ ही प्लिंथ बीम में आपको किस किस डाया का सरिया प्रोवाइड करना चाहिए ताकि प्लिंथ बीम के साथ साथ घर भी मजबूत बन सके। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि प्लिंथ बीम हमारे घर की मजबूती के लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यह सभी कॉलम को कनेक्ट करके रखता है, यानी कि सभी कॉलम को आपस में पकड़ कर रखता है। मान लीजिए अर्थक्वेक यानी कि भूकंप अगर आ जाता है तो यह बिल्डिंग को पूरी तरह बांध कर रखता है अपनी पोजीशन में, और साथ ही ऊपर कॉलम से आने वाले लोड को भी सभी फुटिंग पर इक्वल ट्रांसफर करने का भी काम करता है। दूसरा, मान लीजिए आपकी भराई की हुई मिट्टी बैठ जाती है, यानी कि सोयल सेटल हो जाती है, तो इससे आपकी घर की दीवारों पर भी क्रैक आने से रोकता है। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ एक मंजिला घर बनाने जा रहे हैं तो प्लिंथ बीम की चौड़ाई आपको 9 इंच यानी कि 230 mm रखनी चाहिए। वहीं प्लिंथ बीम की गहराई की बात करें तो वह भी आप 9 इंच रख सकते हैं, मतलब आपके प्लिंथ बीम का साइज हुआ 9 इंच बाई 9 इंच यानी कि 230 mm इंटू दो सौ तीस एम एम। वहीं ग्रेड की बात करें तो इसमें आप कोई भी सरिया उठाकर न बांधे, क्योंकि प्लिंथ बीम घर की मजबूती के लिहाज से देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए इसमें आप एफ ई पाँच सौ डी या फिर एफ ई पाँच सौ पचास एस डी ग्रेड का ही सरिया यूज करें। और दोस्तों इसमें अगर आप थोड़ा अच्छा ब्रांड देखेंगे जैसे टाटा, जिंदल, पैंथर या विजाग, तो यह थोड़ा महंगा तो जरूर होगा, लेकिन मजबूती के लिहाज से देखा जाए तो बेस्ट है। वहीं बात करें सिर्फ एक मंजिला घर के लिए स्टील रेनफोर्समेंट की, तो इसमें आप 12 एम एम के 3 सरिये टॉप में और 12 एम एम के 3 सरिये बॉटम में दे सकते हैं। वहीं रिंग की बात करें तो रिंग का डाया आपका 8 एम एम का रहेगा। साथ ही रिंग बनाते समय यह भी जरूर ध्यान रखें कि रिंग की हुक आपकी 135 डिग्री पर बैंड होनी चाहिए, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। वहीं बात करें रिंग के हुक की लंबाई, तो वह आपको 10 डी रखनी है यानी कि 80 एम एम। और beam बाइंडिंग के समय यह जरूर ध्यान रखें कि सभी रिंग की हुक ऊपर की ओर रहे। तो साथियों ओवरऑल बात करें एक मंजिला घर के लिए आपका प्लिंथ बीम का साइज 9 इंच बाई 9 इंच यानी कि 230 एम एम इंटू दो सौ तीस एम एम का होना चाहिए। साथ ही इसमें आपको 12 एम एम के 3 बार टॉप में, 12 एम एम के 3 बार बॉटम में प्रोवाइड करने चाहिए। रिंग का डाया आपका 8 एम एम रहेगा और आपके रिंग की स्पेसिंग 5 इंच यानी कि 150 M M centre to centre रहेगी, यानी कि एक रिंग से दूसरे रिंग के बीच का गैप 5 इंच से ज़्यादा न रखे। अब बात करते हैं दो मंजिला घर यानी कि 2 storey house. दोस्तों दो मंजिला घर के लिए आपको प्लिंथ बीम की गहराई 12 इंच यानी कि कम से कम 300 एम एम रखनी चाहिए। वहीं प्लिंथ बीम की चौड़ाई 9 इंच यानी कि 230 एम एम रखनी चाहिए। तो प्लिंथ बीम का साइज हुआ आपका 9 इंच बाई 12 इंच यानी कि 230 इंटू तीन सौ एम एम। वहीं दो मंजिला घर के लिए प्लिंथ बीम के सरिये की बात करें तो इसमें आपको टॉप में 3 बार प्रोवाइड करने हैं, बॉटम में 3 बार प्रोवाइड करने हैं।
टॉप के तीन बार आपको, जिसमें दो बार सोलह एम एम के रहेंगे, एक बार बारह एम एम का रहेगा। सेम ऐसे ही बॉटम में आपको दो बार सोलह एम एम के रखने हैं, एक बार बारह एम एम का रखने हैं। तो देखा जाए तो जो आपके सोलह एम एम के बार रहेंगे वह आपके beam के चारों कॉर्नर पर आएंगे। वहीं बारह एम एम का बार आपका टॉप एंड बॉटम के सरियों के बिल्कुल सेंटर में आएगा। रिंग का डाया आपका आठ एम एम रहेगा और रिंग की स्पेसिंग वही पाँच इंच यानी कि एक सौ पच्चीस M M centre to centre रहेगी। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं तीन मंजिला घर के लिए। तो दोस्तों तीन मंजिला घर के लिए आपके प्लिंथ बीम का क्या साइज रहने वाला है। दोस्तों तीन मंजिला घर के लिए आप कम से कम बारह से अट्ठारह इंच तक गहराई रख सकते हैं। चौड़ाई आप नौ इंच ही रखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आप नौ इंच बाई अट्ठारह इंच का साइज रखते हैं, यानी कि जिसमें आपकी नौ इंच चौड़ाई रहेगी और अट्ठारह इंच गहराई रहेगी। एम एम में बात करें तो चौड़ाई आपकी दो सौ तीस एम एम होगी और गहराई आपकी लगभग चार सौ पचास एम एम होगी। और इसमें लगने वाले सरिये की अगर बात करें तो इसमें आपके टॉप एंड बॉटम में तीन तीन बार सोलह एम एम के प्रोवाइड करने हैं आपको, यानी कि टॉप में तीन बार सोलह एम एम के रहेंगे, वहीं बॉटम में भी तीन बार सोलह एम एम के रहेंगे। रिंग का डाया आपका सेम आठ एम एम का रहेगा और रिंग की स्पेसिंग आप यहाँ पर आप चार इंच भी रख सकते हैं। वैसे तो पाँच इंच में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप रिंग की स्पेसिंग चार इंच रखें। तो ओवरऑल बात करें तीन मंजिला घर के लिए आपके प्लिंथ बीम का साइज हुआ नौ इंच बाई अट्ठारह इंच। स्टील रेनफोर्समेंट की बात करें तो टॉप एंड बॉटम में तीन तीन बार सोलह एम एम के रहेंगे। वहीं रिंग की स्पेसिंग आपकी चार इंच रखनी है और रिंग का डाया आपका आठ एम एम रहेगा। अब बात करते हैं प्लिंथ बीम के कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स की। दोस्तों जब भी आप प्लिंथ बीम बनाएं तो प्लिंथ बीम के एंड में आप कुछ इस तरह से सरिया मोड़कर अवश्य दें। इसे हम टेक्निकली बोलते हैं डेवलपमेंट लेंथ। तो सरिये को मोड़कर ही छोड़े, ऐसे सीधा सीधा सरिया नहीं छोड़ना चाहिए। अब सरिया कितना मोड़ना है तो दोस्तों टेक्निकली तो इसको हम फिफ्टी डिग्री मोड़ते हैं, लेकिन थंब रूल के हिसाब से आप कम से कम इसे आठ इंच तो जरूर मोड़ना चाहिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई फोर्स पड़ेगा या फिर अर्थक्वेक जैसी कंडीशन में सरिया मुड़ा होने की वजह से वह वहां से खिंचेगा नहीं, मतलब अपनी जगह से इधर उधर भागेगा नहीं या फिर खुलेगा नहीं, जिससे बिल्डिंग अपनी पोजीशन में मजबूती के साथ बनी रहेगी। नंबर दो, प्लिंथ बीम शटरिंग। दोस्तों प्लिंथ बीम की शटरिंग करते हुए आपको ध्यान रखना है कि प्लिंथ बीम की शटरिंग आपकी प्रॉपर लाइन लेंथ में हो, क्योंकि जैसे आप शटरिंग करोगे वैसा ही आपका प्लिंथ बीम का सेफ रहेगा। नंबर तीन, कंक्रीट मिक्स रेशो। दोस्तों प्लिंथ बीम की कास्टिंग करते हुए आपको ध्यान रखना है कि आपके प्लिंथ बीम की कंक्रीट का रेशो एम ट्वेंटी यानी कि एक डेढ़ तीन से कम बिल्कुल ना हो, जिसमें आपका एक पार्ट सीमेंट का रहेगा, डेढ़ पार्ट सैंड और तीन पार्ट एग्रीगेट का रहेगा। इस बात का जरूर ध्यान रखना है। नंबर चार, वाइब्रेटर। प्लिंथ बीम की कास्टिंग करते हुए आपको प्रॉपर ढंग से वाइब्रेटर का यूज भी जरूर करना है। वाइब्रेटर आप प्रॉपर अच्छी तरीके से लगाएं ताकि आपके प्लिंथ बीम में कहीं भी हनीकॉम्ब न आए। और नंबर पाँच, जब भी आपके प्लिंथ बीम की कास्टिंग हो जाए उसके चौबीस घंटे बाद आपको प्लिंथ बीम की अच्छी तरह से क्यूरिंग करनी है।
अगर आप गर्मियों के मौसम में हैं तो कम से कम आप दिन में 7 से 8 बार क्यूरिंग करें और अगर आप सर्दियों के मौसम में हैं तो आपको दिन में क्यूरिंग 3 से 4 बार जरूर करनी चाहिए और वह भी कम से कम 15 दिनों तक। तो दोस्तों यह तो हुआ 1 से 3 मंजिला तक मकान बनाने के लिए प्लिंथ बीम की कंप्लीट डिटेल और साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको वीडियो कैसी लगी तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।